नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। uddhavthackeray की रही सही उम्मीद जो थी शिवसेना को बचाने की, वो ख़त्म हो चुकी थी। अब शिवसेना का नाम बचाने की भी उनकी उम्मीद ख़त्म हो गई है। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है संविधान पीठ का, जिसकी अध्यक्षता जस्टिस धनंजय चंद्रचूड़ कर रहे थे, उसने uddhavthackeray के पक्ष के वकीलों कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी की ये दलील मानने से मना कर दिया कि चूंकि संविधान के टेंथ शेड्यूल में, दसवीं अनुसूची में विभाजन की कोई, कोई, कोई गुंजाइश नहीं है या कोई प्रावधान नहीं है या गुट का कोई प्रावधान नहीं है, इसलिए चुनाव आयोग को रोका जाना चाहिए ये फैसला करने से, ये प्रक्रिया शुरू करने से कि असली शिवसेना कौन है। eknathshinde का गुट जो है वो असली शिवसेना है या uddhavthackeray के पास जो बची है शिवसेना वो असली शिवसेना है। चुनाव आयोग ही इसका फैसला कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है वो इस मुद्दे पर चल रही है कि uddhavthackeray ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका के जरिए ये कहा है कि जो लोग छोड़कर गए उन्होंने स्वतः अपनी पार्टी की सदस्यता छोड़ दी है, इसलिए उनकी सदस्यता खत्म हो जानी चाहिए और उन्होंने कोई गुट, कोई, कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की है, इसलिए टेंथ शेड्यूल का प्रावधान उन पर लागू होता है, उनको उनकी सदस्यता खत्म हो और उनकी पार्टी को, यानी uddhavthackeray के गुट को असली शिवसेना की मान्यता दी जाए। ये मुद्दा चल रहा है। तो कई कई जो है प्रार्थनाएं थीं uddhavthackeray गुट की। एक ये था कि जब तक संविधान पीठ इसकी सुनवाई नहीं करती, पहले ये मामला तीन जजों की बेंच के पास था, तब जस्टिस एन वी रमना थे चीफ जस्टिस, उनकी अगुवाई वाली बेंच के पास था। उन्होंने कहा कि इसमें कई मुद्दे हैं, जैसे स्पीकर के अधिकार की बात है, इसमें टेंथ शेड्यूल की बात है, एंटी डिफेक्शन लॉ की बात है, इसके अलावा इसमें जो है जुडिशियल स्क्रूटनी हो सकती है कि नहीं स्पीकर के फैसले की, ये सब मुद्दे हैं। तो ये, ये मामला बड़ी बेंच को जाना चाहिए, संविधान पीठ को जाना चाहिए। तो संविधान पीठ का गठन हो गया है, उसके पांच जजों की बेंच सुनवाई कर रही है। उसने सभी पक्षों को सुनने के बाद ये फैसला सुनाया कि चुनाव आयोग को हम इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने से रोक नहीं सकते। uddhavthackeray गुट जो है वो उनतीस जून को uddhavthackeray ने इस्तीफा दिया था मुख्यमंत्री पद से, उसके बाद eknathshinde और बीजेपी की सरकार बनी थी। अगस्त में eknathshinde का जो गुट है वो चुनाव आयोग के पास गया और ये दावा किया कि असली शिवसेना हम हैं, हम ही हैं शिवसेना और हम ही को शिवसेना के रूप में, असली शिवसेना के रूप में मान्यता दी जाए और शिवसेना का जो तीर धनुष का चुनाव चिन्ह है वो भी हमको दिया जाए।
इसके खिलाफ, इसी के खिलाफ जो है uddhavthackeray गुट सुप्रीम कोर्ट में गया कि चुनाव आयोग की कार्रवाई पर रोक लगा दीजिए, क्योंकि चुनाव आयोग uddhavthackeray को नोटिस जारी कर चुका था। uddhavthackeray को जब चुनाव आयोग का नोटिस मिला तो उनके खेमे में बड़ा हड़कंप मच गया। उन, उनको पता था कि चुनाव आयोग जो कार्रवाई शुरू करने जा रहा है उसका अंत क्या होना है, उसका नतीजा क्या आना है। तो उनका सुप्रीम कोर्ट में ये कहना था कि जो आप सुनवाई कर रहे हैं विधायकों के, अ, की सदस्यता रद्द करने का, अगर उससे पहले फैसला हो गया तो इस सुनवाई का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि जो विधायकों की सदस्यता रद्द होने का मामला है वो उसमें बड़े मुद्दे इन्वॉल्व हैं, वो, वो सं-, संवैधानिक मुद्दे इन्वॉल्व हैं, वो अलग मामला है। लेकिन चुनाव आयोग जो करेगा वो अलग मामला है। तो सवाल यह है कि चुनाव आयोग को सुप्रीम कोर्ट से मंजूरी मिल गई है, हरी झंडी मिल गई है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग को कोई लिखित आदेश नहीं दिया था, सिर्फ इतना कहा था कि इस इशू का, यानी चुनाव आयोग सुनवाई करे ना करे, फैसला करे कि नहीं, ये प्रक्रिया चलाए कि नहीं, इसका फैसला होने तक वो अभी इस प्रक्रिया पर रोक लगा दे। अब वो रोक हट चुकी है, चुनाव आयोग फिर से सक्रिय हो गया है। तो अब चुनाव आयोग करेगा क्या? चुनाव आयोग ये देखेगा, दोनों पक्षों से एफिडेविट मांगेगा कि आपके समर्थन में कौन है। दो तरह के समर्थन को देखा जाता है चुनाव आयोग द्वारा। पहला, आपका लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट्री पार्टी में बहुमत किसका है, किसके साथ ज़्यादा लोग हैं। दूसरा, ऑर्गेनाइजेशन में, संगठन में, प्रदेश स्तर से, चूँकि क्षेत्रीय पार्टी है, प्रदेश स्तर से लेकर जिला और पंचायत स्तर तक कि कौन पदाधिकारी किसके साथ है, इससे तय होगा। तो ज़्यादातर मामलों में होता यह है कि जो संगठन का दावा होता है उसमें ओवरलैपिंग बहुत होती है, ये परस्पर विरोधी दावे होते हैं। तो ये एक लंबी प्रक्रिया हो जाती है। चुनाव आयोग को सबकी स्क्रूटनी करनी पड़ती है। जिन लोगों को समर्थन में बताया गया है, अगर उनमें से दोनों लिस्ट में कुछ नाम कॉमन है तो उनको बुलाकर उन या उनके पास चुनाव आयोग का प्रतिनिधि जाता है, वो जाकर उनसे पूछता है कि आपका नाम दोनों सूचियों में है, आप किसका समर्थन कर रहे हैं। तो इस प्रक्रिया में समय लगता है, दो से तीन महीने, चार महीने भी लग सकता है। अगस्त में शुरू हुई होती तो शायद एक आध महीने में पूरी हो जाती प्रक्रिया। वही नहीं चाहता है जो है uddhavthackeray गुट। उनको मालूम है कि बीएमसी का चुनाव होने वाला है, बीएमसी का चुनाव, उसके बाद लोकसभा चुनाव, फिर विधानसभा चुनाव। अगर उससे पहले शिवसेना उनके हाथ से निकल गई तो उनके लिए पॉलिटिकल सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाएगा। दूसरा जो पक्ष है लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट्री पार्टी का, उसमें बड़ा स्पष्ट है, उसमें कुछ ज़्यादा जो है चुनाव आयोग को जांचने परखने की ज़रूरत नहीं है। विधायक कितने हैं शिवसेना के eknathshinde गुट के साथ बड़ा स्पष्ट है, सांसद कितने हैं ये भी स्पष्ट है, विधान परिषद सदस्य कितने हैं, राज्यसभा के सदस्य कितने हैं, ये, ये बंटवारा बिल्कुल साफ है। तो जो टेंथ, शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन का, दसवीं अनुसूची है, उसके ज़रिए ये अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के समय कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था, जिससे दल बदल को रोका जा सके। उससे पहले तक व्यवस्था ये थी कि एक तिहाई विधायक या सांसद अगर अलग हो जाते हैं पार्टी से तो अपना अलग गुट भी बना सकते हैं, किसी पार्टी में मर्जर भी कर सकते हैं और अलग पार्टी के रूप में मान्यता भी प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन उसको ख़त्म करने के लिए व्यवस्था ये की गई कि पार्टी से निकलने के लिए दो तिहाई विधायकों या सांसदों का होना ज़रूरी है। दो तिहाई की संख्या पूरी होने के बाद भी अलग गुट नहीं बना सकते, अलग पार्टी नहीं बना सकते। आप उस निकलने के बाद आपको किसी पार्टी में मर्ज होना पड़ेगा, विलय करना पड़ेगा। अगर विलय नहीं करते हैं तो आपकी सदस्यता चली जाती है। तो अब सवाल यह है कि शिंदे गुट की सदस्यता क्यों नहीं चली गई? वो वो पार्टी से अलग हो गए, दो तिहाई हैं तो दो तिहाई अलग होने पर सदस्यता नहीं जाती, लेकिन उनको विलय करना चाहिए था। विलय नहीं किया तो सदस्यता स्वतः चली जानी चाहिए। यही uddhavthackeray गुट का दावा है कि उन्होंने सदस्यता छोड़ दी है, इसलिए उनकी सदस्यता रद्द कर दी जाए। जो 10-12 विधायकों के को नोटिस दिया था उस समय के डिप्टी स्पीकर ने, जिनके खिलाफ खुद अविश्वास का प्रस्ताव था, उनको ये अधिकार था कि नहीं सुनवाई करने का, इस मुद्दे पर भी सुप्रीम कोर्ट विचार कर रहा है। अब सवाल घूमकर फिर आता है कि eknathshinde गुट के इन विधायकों की विधायकी क्यों नहीं जा रही है? वो इसलिए अभी तक नहीं गई है कि eknathshinde गुट ये दावा कर रहा है कि हमने पार्टी तो कभी छोड़ी ही नहीं, हम शिवसेना में हैं और हम असली शिवसेना में हैं। टेंथ शेड्यूल का इस्तेमाल कोई भी नेता पार्टी पर कब्जे के लिए नहीं कर सकता है। अगर नेता ने पार्टी का विश्वास खो दिया है तो वो टेंथ शेड्यूल का सहारा नहीं ले सकता। अब मुश्किल मुश्किल यह देखिए होता क्या है, चुनाव आयोग के सामने जब मामला जाता है तो दो तरह से देखता है वो। एक तो बंटवारा देखता है कि किसके साथ बहुमत किसके साथ है लेजिस्लेचर पार्टी में, उसके अलावा संगठन में। अगर ये स्पष्ट हो तो फिर जो है जो जिसके साथ बहुमत है, जैसे आपको याद होगा कि 2017 में चुनाव से पहले जब शिवपाल यादव ने ये ये दावा किया था चुनाव आयोग में कि हम असली समाजवादी पार्टी हैं, तब चुनाव आयोग ने जांच पड़ताल के बाद तय किया कि समाजवादी पार्टी का जो गुट अखिलेश यादव के साथ है वो बहुमत में है, वही असली समाजवादी पार्टी है। तो इसलिए जो है न तो सिंबल फ्रीज हुआ और न ही जो है शिवपाल यादव को उसका नाम, समाजवादी पार्टी का नाम इस्तेमाल करने का अधिकार मिला। अगर अगर चुनाव आयोग इस नतीजे पर पहुंचे कि किसका बहुमत है ये तय नहीं हो पा रहा है, तो होता यह है कि सिंबल जो है वो फ्रीज कर दिया जाता है, चुनाव चिन्ह जब्त हो जाता है।
दोनों गुटों को नया जो है चुनाव चिन्ह दिया जाता है, वो अलग पार्टी के रूप में भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और चाहें तो पुरानी पार्टी के नाम के साथ कोई सफिक्स लगाकर, कोई उसके बाद में कोई शब्द जोड़कर वो अपनी पार्टी का नाम रख सकते हैं, जो लोक जनशक्ति पार्टी के मामले में हुआ। एक गुट को जो है हेलीकॉप्टर का, चिराग पासवान को हेलीकॉप्टर का सिंबल मिला और दूसरे गुट को भी वो सिंबल जो जो पुराना झोपड़ी का सिंबल था लोजपा का, वो नहीं मिला। तो अब सारी uddhavthackeray गुट की कोशिश ये थी कि अगर पूरी पार्टी नहीं मिल रही है तो आधी मिले, आधी मिले मतलब सिंबल फ्रीज हो जाए, अगर हमको नहीं मिल रहा है सिंबल तो शिंदे को भी ना मिले। दूसरा, नाम इस्तेमाल करने का अगर शिंदे को अधिकार मिल रहा है तो हमको भी मिले, तो शिवसेना बाल ठाकरे या uddhavthackeray या इस तरह का कुछ नाम वो रख सकते थे। लेकिन अगर चुनाव आयोग इस नतीजे पर पहुंचता है कि लेजिस्लेचर पार्टी और संगठन दोनों में eknathshinde गुट का बहुमत है, तो uddhavthackeray को न तो शिवसेना का सिंबल मिलेगा और न ही नाम मिलेगा। उनको अपनी, अपने गुट को किसी नए नाम से रजिस्टर कराना पड़ेगा। तो बाल ठाकरे ने जो पार्टी शुरू की थी, जो उनकी पार्टी का सिंबल था, चुनाव चिन्ह था, जो महाराष्ट्र में घर घर जाना जाता है, वो सिंबल eknathshinde को चला जाएगा, या कम से कम स्थिति जो जैसी है उसमें uddhavthackeray को नहीं मिलने वाला अगर eknathshinde को नहीं मिलता है तो। तो ऐसे में uddhavthackeray के लिए अब कोई रास्ता बचा नहीं है। वो जो सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है उससे संवैधानिक मुद्दे तय होंगे आगे के लिए कि आगे अगर ऐसी स्थिति आती है तो स्पीकर का अधिकार कहाँ तक होना चाहिए। क्या स्पीकर पार्टी के पक्षकार के रूप में काम कर सकता है? क्या स्पीकर के फैसले को चुनौती कब दी जा सकती, किन हालातों में दी जा सकती है? चुनौती तो कई बार दी गई है और सुप्रीम कोर्ट ने उस पर फैसला भी सुनाया है, इसलिए चुनौती नहीं दी जा सकती ऐसा नहीं है। लेकिन क्या अगर स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस का मोशन है तब भी वो सुनवाई कर सकता है? ये भी सवाल है। उसके अलावा कई सवाल हैं जो संवैधानिक मुद्दे जुड़े हुए हैं टेंथ शेड्यूल के साथ, क्योंकि चुनाव आयोग से जब अभिषेक मनु सिंघवी ने यह कहा कि भाई टेंथ शेड्यूल में गुट का कोई प्रावधान नहीं है, कोई, कोई अलग जो है पार्टी के दो फाड़ होने का या दो हिस्सों में होने का कोई प्रावधान नहीं है, तो तब उस पर जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि लेकिन चुनाव आयोग में है, चुनाव आयोग दो गुट मानता है, क्योंकि संविधान पार्टी को ही रिकॉग्नाइज नहीं करता। भारतीय संविधान में कहीं पॉलिटिकल पार्टी का नाम नहीं है, केवल विधायक दल और संसदीय दल होता है, उसके अलावा पार्टी का नाम नहीं है, लेकिन चुनाव आयोग के सामने है। इसलिए उन्होंने कहा कि हम चुनाव आयोग को इस सुनवाई से रोक नहीं सकते हैं। अब शिंदे गुट के सामने इंतज़ार करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो और उन वि-, विधायकों की अयोग्यता पर फैसला आए। मुझे लगता नहीं कि जिस तरह से पूरा एपिसोड चला, मई जून में, उससे शिंदे गुट के विधायकों की सदस्यता जाने वाली है, क्योंकि जो उस समय स्पीकर थे नहीं, कोई स्पीकर नहीं था महाराष्ट्र असेंबली में, डिप्टी स्पीकर थे। डिप्टी स्पीकर के खिलाफ शिंदे गुट पहले से ही नो कॉन्फिडेंस का मोशन दे चुका था, तो उनकी जो स्थिति थी वो संदिग्ध हो चुकी थी। तो अब uddhavthackeray के लिए मुश्किल हो जाएगा। बीएमसी चुनाव तक तो कोई फैसला अंतिम आने की उम्मीद नहीं है, लेकिन इंटरिम फैसला, अंतरिम फैसला चुनाव आयोग का आ सकता है और ये हो सकता है कि टेम्परेरीली जो है दोनों गुटों को अलग-अलग सिंबल दे दिया जाए बीएमसी चुनाव के लिए। तो इस बात की संभावना प्रबल है कि uddhavthackeray को बीएमसी चुनाव में भी तीर धनुष के चुनाव चिन्ह के बिना ही लड़ना पड़ेगा। तो उनकी मुश्किलें और बढ़ती जा रही हैं। जिस हालत में उनके सहयोगी कांग्रेस पार्टी और एनसीपी हैं, उसकी वजह से और उनकी मुश्किल बढ़ने वाली है। तो कुल मिलाकर uddhavthackeray के लिए सारे रास्ते बंद होते जा रहे हैं और बीएमसी चुनाव तय करेगा कि उनका राजनीतिक भविष्य क्या होगा, जो काफ़ी अभी तक काफ़ी कुछ स्पष्ट दिखाई दे रहा है। जिस तरह से पंचायत चुनाव के नतीजे आए हैं वो एक ही दिशा में इशारा कर रहे हैं, लेकिन उस पर मुहर लगेगी बीएमसी के चुनाव नतीजों से। तो तब तक इंतज़ार करते हैं और चुनाव आयोग के फैसले का भी इंतज़ार करते हैं। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।